नमस्कार, Hello Uttarakhand कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ मोहिता कोठियाल मनादुली। पर्यावरण संरक्षण के विषय में जब भी, भी हम चर्चा करते हैं तो सबसे ज़्यादा जो चर्चा होती है वो होती है वायु प्रदूषण और जल प्रदूषण की, क्योंकि हमारे भौतिकवादी इस युग में हमारी ज़रूरतों और हमारे विकास ने, चाहे पर्यावरण हो या फिर प्रकृति की हम बात करें, इसके मूल रूप को परिवर्तित करके रख दिया है। यही वजह है कि आज हमें पर्यावरण के भीषण रूप और कुरूप चेहरे को कह सकते हैं देखना पड़ रहा है। यही वजह है कि आज हम यही वजह है कि आज हम ये सोचते तो है कि किस तरीके से हम पर्यावरण को फिर से सुरक्षित रख सकते हैं, लेकिन अभी सिर्फ हम इसे विचार ही कर रहे हैं। बेशक हम वायु प्रदूषण और जल प्रदूषण की बात यहाँ पर करते हैं, लेकिन 21वीं सदी की अगर हम बात करें तो 21वीं सदी में एक और ऐसी चुनौती है जो हमारे सामने आके खड़ी हो गई है, जो है ठोस अपशिष्ट प्रबंधन की। इसी संबंधित है हमारा आज का विषय, पंचायतों में ठोस अपशिष्ट प्रबंधन। आपको बताएँ कि आज गांधी जी की पुण्यतिथि भी है और राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की हमेशा से यही सोच रही थी कि आप जहाँ रहते हैं वहाँ स्वच्छता का पूरी तरीके से ध्यान रखें, क्योंकि बहुत आवश्यक है कि आप जिस स्थान पर रह रहे हैं वो स्वच्छ हो। तो बिल्कुल आज गांधी जी की पुण्यतिथि भी है और उनका भी यही कहना था कि आप स्वच्छता को अपना परम धर्म समझें। तो चलिए इस विषय में बातचीत करने के लिए हमारे साथ हमारे गेस्ट मौजूद हैं, लेकिन इससे पहले अपने दर्शकों को बता दूं, हमारे आज के विषय के संबंध में अगर कोई भी प्रश्न वो करना चाहते हैं तो हमारे स्टूडियोज़ के नंबर पे कॉल कर सकते हैं। हमारे नंबर्स आप नोट कर लीजिए। हमारे नंबर्स हैं दो छः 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 तीन तीन पाँच, दो छः छः पाँच चार सात आठ। अगर आप में देहरादून के बाहर से कॉल कर रहे हैं तो हम एस टी डी कोड जरूर लगाइएगा जो है ज़ीरो एक तीन पाँच। नंबर एक बार फिर से रिपीट कर रही हूँ, two six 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 three three five two six six five four seven eight zero one three five S T D code है। अगर आप देहरादून के बाहर से कॉल कर रहे हैं तो ज़रूर लगाइएगा। दर्शकों, गुजारिश हमेशा कर रही हूँ आपसे कि जब भी, भी आप हमें कॉल करें तो नेटवर्क क्षेत्र में आके ही कॉल करें हमें, ताकि हम आपके प्रश्न को समझ सकें। तो चलिए कार्यक्रम की शुरुआत यहाँ पे करते हैं। आपको अपने मेहमानों से मिला देती हूँ। हमारे साथ आज मौजूद हैं एस सी सेमवाल जी, जो अपर सचिव एवं निदेशक है पंचायती राज Uttarakhand. सर बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
इसी के साथ हमारे साथ डी पी देवराड़ी जी भी मौजूद हैं, जो पूर्व संयुक्त निदेशक हैं पंचायती राज Uttarakhand. सर बहुत बहुत स्वागत है आपका। सर कार्यक्रम की शुरुआत देवराड़ी जी भी आपसे कर रही हूँ। पहला प्रश्न भी मैं आपसे ही करूंगी कि हम यहाँ पे बात कर रहे हैं ठोस अपशिष्ट प्रबंधन की। सर शुरुआत यहाँ से होगी कि ठोस अपशिष्ट किसे कहेंगे हम, क्योंकि दर्शक जानना चाहेंगे प्रबंधन की हम बात करेंगे लेकिन ठोस अपशिष्ट क्या है?
ठोस अपशिष्ट प्रबंधन एक ऐसा पदार्थ है, एक वस्तु है जो कि अपने उपयोग के बाद हम जनित करते हैं उसको अपने उपयोग के बाद, और जो हमारे लिए अनुपयोगी हो जाता है और उसको हम उसको जहाँ तहाँ फेंक देते हैं, तो वो एक प्रकार से अपशिष्ट बन जाता है हमारे लिए।
जी। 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 जी।
तो सामान्य भाषा में उसको यही कहेंगे कि ठोस अपशिष्ट यही है कि जो हमारे लिए अनुपयोगी हो जाता है उपयोग के बाद, तो वो ठोस अपशिष्ट हो जाता है और वो जगह जगह उसको फेंक देते हैं।
जी। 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 जी।
तो एक तो ये है ठोस।
जी बिल्कुल। सर आपके पास मैं आना चाहूँगी, ठोस अपशिष्ट हमने समझ लिया कि क्या होता है। सर अब प्रबंधन की यहाँ पे बात हो रही है कि ठोस अपशिष्ट का प्रबंधन आवश्यक है, प्रबंधन क्या है ठोस अपशिष्ट का?
Uttarakhand में ठोस अपशिष्ट प्रबंधन के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायती राज विभाग के द्वारा ठोस अपशिष्ट प्रबंधन नीति बनाई गई है 2017 में, जिसे कैबिनेट के द्वारा राज्य सरकार ने पास किया है।
जी।
ग्रामीण क्षेत्रों में पंचायतों में इसको लागू किया जा रहा है। जिस तरीके से शहरी क्षेत्रों में कूड़ा निस्तारण की व्यवस्था रहती है, उसी तरीके की व्यवस्था को अपनाने का और बनाए बनाने का प्रयास पूरे 7500 के करीब हमारी ग्राम पंचायतें उसमें शुरुआत की गई है, जो चरणबद्ध तरीके से इसको लागू किया जाएगा।
जी बिल्कुल। सर अब यहाँ पे जैसे सर ने बताया कि चरणबद्ध तरीके से यहाँ पे कार्यक्रम की शुरुआत यहाँ पे प्रबंधन की की जा चुकी है। आपको क्या लगता है कि ग्रामीण क्षेत्र में हम बात करें, वहाँ पे अगर हम बात करते हैं कि ठोस अपशिष्ट किस तरह का रहता है कि जिसका प्रबंधन की आवश्यकता आज में महसूस हो रही है?
जी। जी, सही कहा आपने। ग्रामीण क्षेत्रों में हमारे पास दो प्रकार के ठोस अपशिष्ट हैं, जैविक और अजैविक।
जी। जी।
तो जो जैविक होता है, जो कि हमारे किचन वेस्ट है और ये पत्तियों से है और घास से है, गोबर का है।
जी।
तो एक तो वो है कि जनरली किचन वेस्ट पर पर्वतीय क्षेत्रों में ये जो है ज़्यादा इसकी ज़रूरत इसलिए नहीं पड़ती है, ये गायें और पशुओं के लिए उपयोग में ले आता है।
जी, उपयोग में ले आते हैं। जी।
और दूसरा अपशिष्ट जैसे बाज़ार से पन्नी प्लास्टिक आता है, पन्नियाँ आती है, कागज़ हैं, कुरकुरे के पैकेट हैं, ये ये जो छोटी मोटी जो भी चीज़ें होती है, रैपर्स हैं, और ये सारा जो है अजैविक अपशिष्ट में आता है, कांच है, धातु है, ये सारे जो इसमें आते हैं।
जी। जी।
तो इसके प्रबंध की ज़रूरत होती है, क्योंकि ये हमारा एक असेसमेंट है। लगभग जो है हज़ारों टन मतलब प्रतिदिन जो है ये अपशिष्ट पैदा होता है, और इसको ख़ास तौर पर जो शहरी क्षेत्र की गांव पंचायतें हैं जो लगी हुई हैं, उसमें जनसंख्या की वृद्धि हो अत्यधिक है, और पर्वतीय क्षेत्रों में जो बाज़ार हैं केंद्रीय, जहाँ पर कि जनसंख्या का केंद्रीकरण हो रहा है, या पर्यटन स्थल हैं या यात्रा मार्ग के जो पड़ाव हैं, तो यहाँ पर लोग आते हैं और बेतरतीब तरीके से इसको फेंक देते हैं और इसको और गंदगी फैलाते हैं, जिसके कारण हमारा जल और वायु दोनों प्रदूषित हो रहा है।
जी। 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 जी।
तो इसकी कोई व्यवस्था अभी तक नहीं है। लेकिन जैसे अभी सर ने बताया है कि Uttarakhand ने इसके लिए पहला अग्रणी राज्य है पूरे देश में Uttarakhand, जिसने कि ठोस अवशिष्ट प्रबंधन नीति ग्रामीण क्षेत्रों के लिए प्रख्यापित की है दो हज़ार सत्रह में।
जी। जी बिल्कुल, तो ये बहुत ही अच्छी बात हम इसे कहेंगे कि देश में, जैसे हमें बताया जा रहा है यहाँ पे, देश में Uttarakhand एक पहला ऐसा राज्य बन गया है जहाँ पे ग्रामीण क्षेत्र के लिए जो नीति बनी है ठोस अपशिष्ट प्रबंधन की, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। सर, अब हम जानना चाहेंगे विस्तृत तौर पे कि नीति के आधारित क्या है।
जी। जब हमने इस नीति को बारे में सोच विचार शुरू किया था, माननीय प्रधानमंत्री जी नरेंद्र मोदी जी के द्वारा स्वच्छ भारत अभियान की जब शुरुआत की गई, राज्य सरकार के द्वारा भी इसको अपनाया गया।
जी। जी।
तो ग्रामीण क्षेत्रों में शौचालय की जहाँ तक बात है वो तो भारत सरकार के द्वारा स्वच्छ भारत मिशन में उसको टारगेट किया गया है।
के अंतर्गत बनाए जा रहे हैं। जी।
उसके बाद जो कूड़े की व्यवस्था की बात थी, इसके लिए राज्य सरकार के द्वारा चिंता व्यक्त की गई। माननीय मुख्यमंत्री जी त्रिवेंद्र सिंह रावत जी और हमारे पंचायत मंत्री जी अरविंद पांडे जी के द्वारा इस पर पहल की गई और पंचायती राज विभाग के द्वारा राज्य के, देश के अन्य राज्यों में, तमिलनाडु है, सिक्किम है, हिमाचल प्रदेश है, यहाँ पे हमारे द्वारा एक टीम भेज के उसका सर्वे कराया गया कि वहाँ किस तरीके की व्यवस्थाएं लागू की गई।
जी। बिल्कुल सर, आपसे इस विषय में आगे भी बातचीत करते हैं।
जी जी।
एक दर्शक हमारे जुड़ का फोन ले लेते हैं। हेलो।
हाँ जी नमस्कार।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
हाँ जी मैं थोड़ी से बोल रहा हूँ।
जी प्रश्न करिए अपना।
हाँ जी मेरा ये प्रश्न है, ग्रामीण क्षेत्र में दूर दराज जहाँ पे रोड की व्यवस्था नहीं है वहाँ पे कूड़े की क्या व्यवस्था है? वहाँ पे कूड़ा लोग के में या डब्बे में
सर आपका प्रश्न हम समझ नहीं पा रहे हैं, आप नेटवर्क क्षेत्र में नहीं है सर, तो नेटवर्क में आके कॉल करिए प्लीज़।
मैं ये कह रहा हूँ ग्रामीण क्षेत्र दूर दराज है जहाँ पे रोड की व्यवस्था नहीं है।
जी प्रश्न करिए अपना।
हाँ जी जहाँ पे रोड की व्यवस्था नहीं है वहाँ पे कूड़ा का निस्तारण कैसे किया जाएगा?
जी धन्यवाद। सर इनका प्रश्न ये है कि जहाँ पे कूड़े के निस्तारण की व्यवस्था नहीं है वहाँ पे किस तरह ठोस अपशिष्ट प्रबंधन होगा?
तो ग्रामीण क्षेत्रों में ग्राम पंचायतों में जो हमारी ग्राम पंचायतें हैं, एक्ट में जो हमारा 2016 का पंचायती राज अधिनियम है उसके तहत हमारी नीति बनी है, जिसमें हमारे द्वारा ठोस अपशिष्ट नियम 2016, प्लास्टिक वेस्ट रूल्स 2016, जैविक चिकित्सा अपशिष्ट रूल्स 2016 और डिमोलिशन एंड कंस्ट्रक्शन जो वेस्ट होता है रूल्स 2016, सभी को मुख्य प्रावधानों को सम्मिलित करते हुए हमारी नीति में व्यवस्था की गई है। और पंचायतों को ये अधिकार दिया गया है कि वो अपने क्षेत्र में, पंचायतों के क्षेत्राधिकार में इस योजना को लागू करें। इसमें जो उनको ग्रांट मिल रही है फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की या राज्य सरकार की राज्य वित्त से, इसके अलावा उनके जो ऑन सोर्स रेवेन्यू है वो और यूजर चार्जेस के माध्यम से धनराशि एकत्र करके इसको सम्मिलित रूप से इस योजना को क्रियान्वित करने में उनके द्वारा संसाधन उपलब्ध मतलब जुटाए जा रहे हैं।
जी बिल्कुल सर, यहाँ पे जिसे बताया जा रहा है कि एक नीति यहाँ पे बनाई गई, बहुत अच्छी बात है कि Uttarakhand पहला ऐसा राज्य बना जहाँ पे इस, इस नीति को लाया गया। आपको क्या लगता है ग्रामीण क्षेत्रों में इस नीति को लागू जो कर रहे हैं इससे कितना फ़ायदा वहाँ पे होगा? क्योंकि सबसे बड़ी मुश्किल होती है कि इंसान के मन में जागरूकता लाना, जब तक समाज नहीं जुड़ेगा आप किसी भी नीति को लागू कर भी लेते हैं फ़ायदा नहीं होगा सर।
बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही कहा आपने। ये इस नीति में खास प्रावधान इस प्रकार के किए गए हैं कि ताकि जो है ग्रामीण क्षेत्रों में इसको लागू करने में ज़्यादा दिक्कत ना आए। ख़ास तौर पे गांव पंचायतों को अधिकार संपन्न बनाया गया इसमें।
जी।
और इसमें उनको यूजर चार्ज लगाने की व्यवस्था उसमें की गई है। दूसरा उसमें जो गांव पंचायतें अच्छा काम करेंगे उसमें उनको पुरस्कृत करने का भी प्रावधान किया गया है।
जी।
और गांव पंचायतों को अपने नागरिकों से या वहाँ के सामान्य जो जनता से उनको अगर कोई प्रति इस प्रकार का कोई काम करता है कि जो प्रतिबंधित क्षेत्र हैं या प्रतिबंधित जो वस्तुएं हैं या कार्य हैं इसमें, तो वो करता है तो, तो दंड देने का अधिकार भी उनको किया गया है।
जी। जी।
और ख़ास तौर पर इसमें जो सबसे बड़ी बात है कि अवेयरनेस, जो अवेयरनेस इसमें लगातार चरणबद्ध तरीके से होता रहेगा। ये कहा गया है इस नीति में कि आप प्रशिक्षित करिए, प्रतिनिधियों को करिए, कर्मचारियों को करिए, जनता को करिए और इसमें से संबंधित सभी लोगों को इतना अवेयर करिए कि बिना उसके अवेयर के एक्चुअल में कोई पॉलिसी लागू नहीं हो सकती है जब तक कि हम पब्लिक को अवेयर नहीं करें।
जी। बिल बिल्कुल, तो यहाँ पर जनता को जागरूक, बिल्कुल यहाँ पे मतलब जनता को जागरूक करने की यहाँ पे पूरी कोशिश यहाँ पे की जा रही है।
तो ये अवेयर का इसमें बहुत बड़ा इसमें इसका बड़ा बड़ा पार्ट है पूरी पूरी इसमें ये।
सर एक दर्शक हमारे साथ जुड़े हैं, हम बातचीत जारी रखेंगे। हेलो जी नमस्कार, नाम बताइए अपना, प्रश्न।
नमस्कार मैम। मैं मैं आशीष चौहान बोल रहा हूँ सित्तूवाला देहरादून से।
जी जी, प्रश्न करिए अपना।
मैम मुझे एक चीज़ जानकारी चाहिए कि जो देहरादून महानगर में जो नगर निगम में नए क्षेत्र जुड़े हैं जिसमें हमारा भी क्षेत्र है उसमें सफाई व्यवस्था और ये जो डस्टबिन की व्यवस्था है उसके लिए क्या कदम उठाए जा रहे हैं और जो लोगों को जागरूक करने के लिए विभाग क्या क्या कदम उठाता है?
जी। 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 जी धन्यवाद प्रश्न करने के लिए। सर जो हमारे कॉलन का प्रश्न ये है कि इनका जो क्षेत्र अभी भी नगर निगम में जुड़ा है, तो किस तरह की व्यवस्थाएं वहां पर हैं और जागरूकता के लिए विभाग किस तरह की योजनाएं लेके आ रहा है?
जैसा कि मैंने पहले ही बताया कि हमारा पंचायती राज विभाग ग्रामीण क्षेत्रों में इस नीति को लागू कर रहा है और हमारे जो ग्राम प्रधान हैं, ग्राम पंचायत के सदस्य हैं, क्षेत्र पंचायत के सदस्य हैं, जिला पंचायत के सदस्य हैं, उनके माध्यम से जो आपने बताया कि नगरीय क्षेत्र में जो हिस्सा जुड़ गया है उसका नगर निगम या नगर पालिकाओं के द्वारा जो है उसकी व्यवस्था की जा रही है।
जी। जी। सर बिल्कुल, तो यहाँ पे जैसे हम बात कर रहे हैं कि हम यहाँ पे अपशिष्ट प्रबंधन की यहाँ पे बात करें, आपको क्या लगता है कि अगर हमें प्रबंधन को सही तरीके से लागू करना है, इसके लिए हमें किस तरह से कार्य करना होगा?
जी। जैसा कि मैंने आपको बताया कि हमारे द्वारा चरणबद्ध तरीके से उत्तराखंड की लगभग साढ़े सात हज़ार पंचायतों में ये कार्य योजना लागू की जा रही है।
जी।
शुरुआती दौर में देहरादून जनपद में डोईवाला ब्लॉक में हमारे द्वारा आठ गांवों का एक भोगपुर क्लस्टर डेवलप किया गया है, जिसमें इंडसइंड बैंक के सहयोग से उनके सीएसआर मद से हमें मदद दी जा रही है और इसको पीपीपी मोड पे संचालित किया जा रहा है।
जी। जी।
पूरी आठ ग्राम पंचायतों में ये का योजना कम से कम छः महीने से ऊपर टाइम हो गया, बहुत सक्सेसफुली काम कर रही है। इसी तरीके से पूरे तेरह जिलों में हमारे उत्तराखंड राज्य के एक मॉडल क्लस्टर हम डेवलप कर रहे हैं। उधम सिंह नगर जनपद में हमारी हिंदुजा फाउंडेशन और अशोक लेलैंड से बातचीत चल रही है।
इसी तरीके से तपोवन जनपद चमोली में national thermal power corporation NTPC के साथ हमारी वार्तालाप चल रहा है। तीन चार ग्राम पंचायतें वहाँ पे भी हम क्लस्टर डेवलप कर रहे हैं।
जी।
इसी तरीके से हमारा प्रयास है कि हर ज़िले में एक मॉडल क्लस्टर डेवलप किया जाए ताकि अन्य पंचायतें उससे प्रोत्साहित होकर अपने यहाँ उस कार्य योजना को लागू कर सकें।
बिल्कुल जी, यहाँ पे ये एक प्रोसेस के तहत यहाँ पे काम हो रहा है। सर, मैं आपके पास यहाँ पे जाना चाहूँगी, जिस तरह हम बात कर रहे हैं यहाँ पे ठोस अपशिष्ट प्रबंधन की, आपको क्या लगता है इस प्रबंधन को अगर हमें इको फ्रेंडली बनाना है तो किस तरीके से हमें कार्य करना चाहिए?
इसके लिए सबसे पहले तो हमें एक असेसमेंट करना होगा, पूरा सर्वे करना होगा, क्योंकि हमें कोई बजट बेस नहीं करना बल्कि डिमांड बेस करना है, आवश्यकता।
जी। जी जी।
तो एक आंकलन करना पड़ेगा कि उस पंचायत का, कि उस पंचायत में आखिर में अवशिष्ट प्रबंधन के लिए क्या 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 जरूरी है और कैसे इसको किया जाना।
जी। जी।
तो जब तक हम अपना, हमारे पास जो है वहाँ की पॉपुलेशन है, वहाँ पे पशुओं की संख्या है, वहाँ पर जो है हमारे कर्मचारियों के मैन पावर कितनी हम की ज़रूरत है हमारे पास, और फिर फंडिंग की क्या स्थिति है, उसका कितना अवशिष्ट जनित होता है कैस और उसका निस्तारण की क्या व्यवस्था हम करेंगे।
जी।
तो सबसे पहले इसका असेसमेंट करना होगा और इसकी डीपीआर बनानी होगी, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट बनेगी और उसके आधार पर फिर अगली नेक्स्ट कार्रवाई इसमें चलती रहेगी।
जी। जी बिल्कुल। सर, जिस तरह यहाँ पे डिटेल प्रोजेक्ट यहाँ बनाई जाएगी, अगर हम ग्रामीण क्षेत्रों की बात करते हैं तो अगर वहाँ पे जैविक अजैविक, जैसे सर ने बताया था कि वहाँ पे अलग अलग तरह के ठोस अपशिष्ट वहाँ पे हैं, इनके निस्तारण के लिए व्यवस्थाएं आपने बना दी हैं, लेकिन इनका रिसाइकलिंग, इसकी क्या व्यवस्थाएं हैं?
आपने सही बात रखी। रिसाइकलिंग के लिए हमारा एक अभी सामान्य जो हमने सर्वे कराया था उसकी रिपोर्ट है जो हमारे चारधाम यात्रा रूट हैं उस पर जो चारधाम यात्रा के मुख्य स्थल हैं तो बद्रीनाथ और केदारनाथ में, बद्रीनाथ में लगभग 35 मीट्रिक टन प्रतिवर्ष और केदारनाथ धाम में 40 मीट्रिक टन प्रतिवर्ष प्लास्टिक वेस्ट जनरेट हो रहा है जो, और गंगोत्री धाम में और यमुनोत्री धाम में लगभग 25 मीट्रिक टन प्रति यात्रा वर्ष में डेवलप हो रहा है।
जी। हम्म। जी जी।
तो लोग जो बाहर से आ रहे हैं, पानी की बोतलें हैं या पैकिंग मटेरियल है, इस तरीके की जो चीज़ें हैं ये उसमें मुख्य है।
जी।
उसको संग्रहित कराना और उसे रिसाइकलिंग प्लांट तक भिजवाना, ये व्यवस्था भी हमारे इस नीति में रखी गई है।
जी।
एक रिसाइकलिंग प्लांट हमारा काठगोदाम में कुमाऊं क्षेत्र में ऑलरेडी हमारा 2013 के करीब से चल रहा है अच्छी तरीके से। एक हरिद्वार में हमारे द्वारा इनोवेटिव प्रोजेक्ट के तहत पंचायती राज मंत्रालय भारत सरकार से एक रिक्वेस्ट की गई है। कल ही बेंगलोर में इसकी एक मीटिंग थी, उसमें हमें उम्मीद है कि ये प्रस्ताव हमारा मंजूर होगा तो रिसाइकलिंग प्लांट हमारा डेवलप हो जाएगा। जब तक ये डेवलप हो रहे हैं तब तक मार्केट में जो रिसाइकलिंग के लिए मटेरियल भेजा जाता है, जो जगह जगह जो व्यवस्थाएं हैं उसका सहारा लिया जा रहा है।
जी बिल्कुल सर, रिसाइकलिंग यहाँ पे की जा रही है। अगर हम ये बात करें रिसाइकलिंग से आपको क्या लगता है कितना फ़ायदा पर्यावरण को पहुँचने वाला है?
देखिए, जब तक रिसाइकलिंग नहीं होगा तो तब तक तो जम, जमा होता रहेगा और एक विकराल रूप लेता रहेगा।
जी।
तो इसमें पॉलिसी में ये व्यवस्था कर रखी कि जो हितधारक है, जो हमारे जनता है जहाँ पर ग्रामवासी हैं, वो सोर्स स्रोत पे ही उसको सेग्रीगेशन करें।
जी।
सेग्रीगेशन से मेरा मतलब है कि अलग अलग पृथक पृथक कर, पृथकीकरण कर लें, ताकि जैविक और अजैविक कूड़ा अलग अलग जो है इकट्ठा हो और फिर उसके जाके एक निश्चित स्थान जहाँ पर कि हम कलेक्शन सेंटर है, कलेक्शन सेंटर के बाद रिसाइकलिंग सेंटर है, तो ये स्टेप है उसके।
हम्म। जी।
और इसमें एक व्यवस्था और भी कर रखी कॉम्पैक्टर्स, क्योंकि आप देखें कि अगर हम बोतलें डालेंगे, बोतलें फेंकते रहते हैं लोग, खाली बोतलें करके पानी की बोतल है या अन्य बोतल है, तो बड़ा इकट्ठा हो जाती है बहुत बड़ी हुई।
जी।
और एक ट्रक में देखिए उसका वॉल्यूम कुछ, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा कुछ रहता नहीं और बहुत ज़्यादा हो जाता है वो ट्रक में।
जी।
लेकिन अगर कॉम्पैक्टर से उसके कॉम्पैक्ट कर लेंगे तो परिवहन के लिए वो आसान रहेगा और परिवहन के लिए आसान रहेगा उसमें।
जी।
तो ये सब चीज़ें इसमें जुड़ी हुई हैं। तो पॉलिसी में सारा प्रोविज़न इस ढंग से कर रखा है कि ताकि ये सुविधाजनक रिसाइकलिंग।
रिसाइकिल बिल्कुल हो सकता सर, हमें अपने रिसाइकिल की बात कर रहे हैं, जैविक अजैविक कूड़े को हम अलग रखने की बात करें, लेकिन क्या जहाँ पे हमें पॉलिसी लेके आए हैं, जिन ग्रामीण क्षेत्रों में लेके, क्या उन्हें पता है कि जैविक अजैविक कूड़ा क्या है और उन्हें हमें अलग अलग रखना है? क्या इस बात की ब्रीफिंग उन्हें दी गई है?
इसके लिए कैपेसिटी बिल्डिंग के तहत हमने सारे जितने हमारे स्टेक होल्डर हैं, संबंधित हमारे ग्राम पंचायत के प्रधानगण हैं या वहाँ के ग्राम पंचायत सदस्यगण हैं और हमारे जो फील्ड कर्मचारी हैं, भले ही वो ग्राम विकास से जुड़े हुए हों या पंचायती राज विभाग से जुड़े हुए हों, इन सब का हमने प्रशिक्षण कार्यक्रम विगत वर्ष में चलाए हैं और सेंट्रल भी और डिसेंट्रलाइज लेवल से भी हमने इसको किया है।
जी।
अभी हम आने वाले महीने में फरवरी में हमारा पूरा इंटेंसिव एक प्रोग्राम है, पूरे 95 विकासखंड जो है हमारे Uttarakhand के तेरह जिलों के, उसमें एक प्रशिक्षण कार्यक्रम संचालित किया जाएगा, जिसमें इस तरीके की चीज़ें की और जो हमारी प्रैक्टिकल प्रॉब्लम आ रही है उसको कैसे दूर किया जाए, सारी बातें उसमें रखी जाएगी।
जी। जी बिल्कुल। सर, यहाँ पर ये भी आवश्यक हो जाता है कि हम जनता को जोड़ने की यहाँ पे बात कर रहे हैं, क्या आपको लग रहा है कि जनता, क्योंकि ज़रूरत ये होती है कि वो स्वेच्छा से जुड़े, उनको ये चीज़ बोझ ना लगे कि हमसे ये काम ज़बरदस्ती करवाया जा रहा है, तो वो स्वेच्छा से इसको अपनाएं, उसके लिए उनकी जीवन शैली को किस तरह परिवर्तित करना है?
बस ये ये बहुत महत्वपूर्ण बात है और इसकी सफलता पे इसी पे टिका हुआ है कि जनता इसी पे है।
हाँ जी सर, ये पूरा प्रोजेक्ट इसी की है। हाँ जी।
हम पॉलिसी हमने बना ली, सब कुछ हमने कर लिया है, सरकार उसमें कैपेसिटी बिल्डिंग भी कर रही है और सारी सहायता देने की कोशिश कर रही है, नीचे ग्रास रूट लेवल तक सब लोगों को अवेयर किया जाए।
जी।
तो ये आपका कहना सही है कि जब तक जनता इसको नहीं समझेगी, जनता अपने व्यक्तिगत जीवन में उसको नहीं लाएगी, स्वयं एक व्यक्ति हैं और एक समुदाय उसको स्वयं अपने जीवन में नहीं लाएंगे, तब तक इसमें बहुत दिक्कत आती रहेगी।
जी। जी।
तो ये चरणबद्ध तरीके से सारे काम हो रहे हैं कि हम भी जहाँ तक सर का कहना, हमारा ये मानना है कि एकदम से सबको तैयार करना, ये मानना कि एकदम से सफल हो जाएगा बड़ा कठिन है, लेकिन चरणबद्ध तरीके से इसको लगातार अवेयर करना पड़ेगा जनता को कि भाई इसकी स्वच्छता की क्या न करें, क्या करें, स्वच्छता क्यों महत्वपूर्ण है, इससे कितने हमारा जल प्रदूषण हो रहा है, वायु प्रदूषण हो रहा है और बहुत सी बीमारियां इसमें आ रही हैं।
जी।
तो इसको बचाने के लिए इसका उनके इसके नुकसान उनको बताने पड़ेंगे बार बार।
जी।
तो इसके नुकसान और फ़ायदे दोनों चीज़ अगर उनको बार बार बताया जाएगा, बार बार बताया जाएगा, तब जाके कहीं जाके हम एक धीरे धीरे किसी चरण में एक दो साल, दो साल, तीन साल, चार साल में धीरे धीरे लाएंगे सब धीरे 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 एकदम से बटन दबा के नहीं बल्कि धीरे धीरे ये सब होगा।
जी। जी, हम ये कह सकते हैं कि हम सफलता के में अग्रसर हो रहे हैं यहाँ पे सर। जी बिल्कुल। जी बिल्कुल। सर एक दर्शक हमारे साथ जुड़े, उनका प्रश्न भी ले लेते हैं। हेलो।
हेलो,
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं प्रकाश प्रकाश रतूड़ी बोल रहा हूँ देहरादून से।
जी प्रश्न करिए अपना।
मैम मैं सर को बधाई देना चाहता हूँ कि आपके नेतृत्व में पूरे पंचायती राज में Uttarakhand एक अग्रणी राज्य में आया जिन्होंने जो है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट की एक नीति बनाई है ना, और निश्चित रूप से इसका फायदा Uttarakhand की पंचायतों को मिलेगा।
जी। जी।
और आने वाले समय में जो आप जो सवाल पूछ रहे हैं सर से, निश्चित रूप से एक नई दिशा में आगे बढ़ेंगे और Uttarakhand एक पहला स्टेट बनेगा जिसमें ये स्वच्छता के क्षेत्र में आगे बढ़ेगा।
जी।
तो मैं सर मैं नहीं नहीं बधाई देना चाहता हूँ सर को और देवरानी साहब को भी बधाई देना चाहता हूँ कि आपके नेतृत्व में इस तरीके के कार्य आगे बढ़े हैं और एक पूरा अग्रणी राज्य बना है Uttarakhand, तो इसलिए बधाई के पात्र हैं सर और देवरानी साहब, है ना।
जी प्रश्न करिए सर अपना। जी। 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 जी धन्यवाद सर। ये दर्शक हमारे हैं जो आपको धन्यवाद यहाँ पे करना चाहते हैं कि इतना मतलब पहली बार हम देश की यहाँ पे बात करें कि देश में Uttarakhand एक ऐसा राज्य बना है जहाँ ग्रामीण क्षेत्र में ठोस अपशिष्ट प्रबंधन की यहाँ पे बात की जा रही है। सर बिल्कुल जनता भी सुन रही है, दर्शक भी जान रहे हैं कि कितना बेहतर कार्य यहाँ पे किया गया, लेकिन सर हर कार्य में चुनौतियाँ भी होती हैं, तो आपको क्या लगता है कि इस कार्य में क्या चुनौती आपके सामने आ रही है, क्या मुश्किलें हो लग रही हैं?
जी। जब हमने इस नीति को क्रियान्वित करने के लिए जब कार्यक्रम शुरू किए तो जहां लोगों की आशंकाएं थी ये कैसे होगा, फंडिंग कहाँ से होगी, रिसोर्सेज कहाँ से जनरेट होंगे, इसके साथ साथ कई पंचायतें ऐसी भी आई जिन्होंने अपने खुद आगे होकर इस काम को अपने हाथ में लिया है। आप देखेंगे जनपद देहरादून में ही डाकपत्थर की जो ग्राम पंचायत है वहाँ के प्रधान जी हैं गोयल साहब, उन्होंने अपने एफर्ट से इस कार्यक्रम को चलाया। और इसी तरीके से जनपद देहरादून में कई ग्राम पंचायतें हैं जो इसको स्वयं अपने इच्छा शक्ति से इसको क्रियान्वित कर रही है। जहाँ तक चुनौतियों की बात आपने कही, जो हमने कहा था चार धाम के, हाँ जी
सर चुनौती के बाद में हम बात करेंगे, अभी हमारे दर्शक जुड़े हमारे साथ, इसका फोन ले लेते हैं।
जरूर।
हेलो।
हेलो।
नमस्कार मैम।
जी नमस्कार, नाम बताइए अपना, कहाँ से बोल रहे हैं आप?
सर मैं मैम हरिद्वार से बोल रहा हूँ।
जी, आपकी आवाज़ साफ नहीं सुनाई दी, नेटवर्क क्षेत्र में आके बात करिए प्लीज़।
मैडम मैं नेटवर्क क्षेत्र में ही हूँ मैम यहाँ पर ना।
जी, प्रश्न करिए अपना।
मैडम उसको थोड़ा ये जानना है जो ये आपके पास ठोस अपशिष्ट प्रबंध नीति है मैम इसके बारे में जान होता क्या है ये इसमें शामिल क्या क्या है इसमें?
जी। जी धन्यवाद सर, हमने इस पर बातचीत की थी, लेकिन शायद दर्शक हमारे साथ हमारे कार्यक्रम में बाद में जुड़े होंगे। इनका यही प्रश्न है कि ठोस प्रबंधन की जो नीति है वो क्या है सर, वो जानना चाहते हैं।
ये नीति के बारे में सामान्य जानकारियाँ आपको हमारी जो वेबसाइट है पंचायती राज विभाग की U K dot O R G
जी।
panchayat.
panchayat dot O R G, इस पर आप देख सकते हैं। और हमारे कार्यालय में भी मौजूद है। हर पंचायतों को, ग्राम पंचायतों को इसकी प्रतिलिपि उपलब्ध कराई गई है। हर जनपद में जो हमारे कार्यालय है वहाँ पे भी और विकासखंड में जो हमारे कार्यालय है वहाँ पे भी उपलब्ध है। मुख्य रूप से यही है कि जो भी ग्राम पंचायत क्षेत्र में कूड़ा जनरेट हो रहा है उसको किस तरीके से हम साइंटिफिक रूप से निस्तारण कर सकें। एक मानना यह है कि जो चार धाम यात्रा है उसमें जो 200 टन के करीब वहाँ पे हो, 125 टन के मीट्रिक टन के करीब हो रहा है। इसके अलावा हमारी 75 लाख के करीब ग्रामीण जनसंख्या है और ये माना जाता है कि पॉइंट जीरो वन जो है परसेंट इसका प्लास्टिक जनरेट उसमें होता है कूड़े के रूप में।
जी।
तो लगभग 70 से 75 टन के करीब मीट्रिक टन प्रतिवर्ष ग्रामीण क्षेत्रों में ये भी जनरेट हो रहा है। तो लगभग 200 मीट्रिक टन का व्यवस्था हमारे को इसके निस्तारण की करनी है, जिसके लिए मैंने बताया कि काठगोदाम में एक हमारा प्लांट चल रहा है, एक हमारा हरिद्वार में अभी स्थापित होगा, भारत सरकार जब मंजूर कर देगी।
जी।
इसके अलावा मार्केट में भी जो प्लास्टिक वेस्ट जो लोग ले रहे हैं और रिसाइकलिंग कर रहे हैं उसके जरिए हम इसको निस्तारण करने में सफल होंगे।
जी सर, ये तो दर्शक के प्रश्न का जवाब।
जी।
हम बात करें चुनौतियों को लेके, क्या चुनौती आपको लगती हैं?
चुनौतियाँ जहाँ हमारा Uttarakhand राज्य मैदानी क्षेत्र के साथ साथ पहाड़ी जनपदों भी देख रहे हैं आप, और पहाड़ी जनपदों में भी हर जगह ज़रूरी नहीं कि रोड नेटवर्क की कनेक्टिविटी हो, तो जो भी वेस्ट वहाँ से हमें बाहर निकालना होगा उसको नीचे तक लाने की या जो भी उसका निस्तारण स्थल है वहाँ तक पहुँचने की जिम्मेदारियाँ हैं। तो ये सबसे चुनौतीपूर्ण कार्य है, लेकिन हम उम्मीद कर रहे हैं कि सभी ग्रामीण जो हमारी जनता है और जो हमारे ग्राम पंचायतें हैं उनके सहयोग से हम इसको कर पाएंगे।
जी बिल्कुल सर, सेमवाल जी ने हमें चुनौतियों के विषय में बताया। आपको क्या लगता है कि अगर हम ये कहें हर कार्य में कुछ मुश्किलें आती, कुछ बाधाएं आती, वो बाधाएं क्या हो सकती है इस कार्य को सही तरीके से इम्प्लीमेंट करने में, जहां हम समाज को जोड़ने की से बात करें उसको जोड़ने में, उनको जागरूक करने में?
बिल्कुल सही कहा आपने, क्योंकि चुनौतियाँ इसमें पहले हम कह चुके हैं, किसी न किसी रूप में चुनौती की बात आ रही है।
जी। चुनौतियां हैं, बिल्कुल।
और कोई भी नया कार्यक्रम जब शुरू होता है और ख़ास तौर पे जब ग्रामीण क्षेत्र में हो रहा हो और ये पर्वतीय क्षेत्र विकट परिस्थितियाँ हमारे प्रदेश की हैं, एक तरफ मैदान है, एक तरफ पर्वतीय क्षेत्र, दूरस्थ क्षेत्र हैं, तो वहाँ पर ये विकट समस्याएं और यहाँ पर चुनौतियाँ बहुत ज़्यादा हैं।
जी। जी।
आवागमन की चुनौतियाँ हैं, लोगों को अवेयरनेस करने की चुनौतियाँ हैं, और इसके अलावा एक चुनौती और है कि इसको व्यवस्था करने में फंड की चुनौती है कि इतना पैसा फंडिंग कैसे होती है।
जी। जी।
यदि भी गवर्नमेंट ने बहुत अच्छा काम इस पर किया है, Uttarakhand सरकार ने एक शासनादेश जारी करके कहा भाई जब तक कोई ऐसी व्यवस्था नहीं होती, हमारा फाइनेंस फोर्टीन फाइनेंस कमीशन का बेसिक ग्रांट है, फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की जो है ये निष्पादन अनुदान है हमारा जो है। इवन Uttarakhand सरकार ने पहली बार विधायक निधि की गाइडलाइन में पंद्रह प्रतिशत धनराशि जो है ठोस अपशिष्ट प्रबंधन के लिए स्वीकृत करने का अनिवार्य कर दिया गया।
जी। जी, हर विधायक की पंद्रह परसेंट।
तो हाँ, तो इन चुनौतियों को दूर करने, उसके अलावा जो है मनरेगा, मनरेगा में जितने भी अनुमन्य कार्य हैं वो सब जो है ठोस अपशिष्ट प्रबंधन में किए जा सकते हैं।
जी।
तो इसी प्रकार से उनके स्वयं के आए हैं, स्वयं के हैं, उपयोग शुल्क लगाने की बात हुई है, लोगों को अटैचमेंट इस नीति से हो, क्योंकि एक नीति एक ऐसा दस्तावेज है जो कि ये तय करता है कि ग्रामीण क्षेत्रों में ठोस अपशिष्ट प्रबंधन एक नियोजित तरीके से किया जा सके और एक समय सीमा चरणबद्ध तरीके से इसको पूरा किया जा सके।
जी।
तो इसमें चुनौतियां हैं, चुनौतियां दूर करने के लिए लगातार सरकार के प्रयास भी हैं इसमें। और हम आपको एक बात तो जरूर कह दें कि चुनौतियां एकदम दूर नहीं होती हैं, चुनौतियों के लिए थोड़ा समय लगता है, लेकिन उसमें घबराने की आवश्यकता ऐसी नहीं है कि धीरे धीरे जैसे हम अवेयर करते हैं, हमारा सिस्टम अगर आगे बढ़ता रहेगा तो चुनौतियों को पार पाता रहेगा।
जी। जी। सर बिल्कुल, कार्यक्रम का हमारा समय पे समाप्त हो रहा है, तो सर आपका मैं आना चाहूँगी, आप क्या लगता है आपको क्या यहाँ पे संदेश देना चाहेंगे, जनता से क्या गुजारिश करना चाहेंगे, क्या कहना चाहेंगे?
जनता से यही गुजारिश है कि इसको सिस्टम की मॉनिटरिंग के लिए हमारे द्वारा GIS based MIS system develop किया गया है, जो स्वस्थ पंचायत स्वस्थ Uttarakhand नाम से इस प्रोजेक्ट का नाम दिया गया है। इससे आप जुड़ें और जो हमारी ग्रामीण क्षेत्रों में हमने पहल की है उसमें हमारे साथ सहभागी बने, विभाग के साथ सहभागी बने, अपने गांव को स्वच्छ रखने में आप अपना भी योगदान दें और जो स्वास्थ्य रहेगा उसके कारण उसके कारण ग्रामीणों को भी फायदा होगा, उसमें भी जुड़ें।
जी बिल्कुल सर, आपसे भी संदेश लेना चाहूँगी, क्या कहेंगे आप?
यही है कि सारे लोग अवेयर रहें स्वच्छता के प्रति, अपने स्वास्थ्य के प्रति, और ये जो ठोस अपशिष्ट को केवल इसको एक कचरा न समझें, ये इनकम का स्रोत भी है।
जी। जी।
आप इससे अपने आय में वृद्धि भी कर सकते हैं। अगर व्यवस्थित तरीके से अगर उनकी इसका निस्तारण करेंगे, इसका मैनेजमेंट करेंगे, तो इसमें इनकम भी मिलेगी, स्वास्थ्य भी मिलेगा और हमारा वातावरण स्वच्छ एवं सुंदर होगा। जो कल्पना गांधी जी की थी कि पूरा देश स्वच्छ रहे, साफ रहे, भारत गांव का देश है और गांव साफ रहेंगे, स्वच्छ रहेंगे तो पूरा भारत साफ और स्वच्छ रहेगा।
बिल्कुल सर, सेमवाल जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, देवर जी आपका
धन्यवाद।
धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद। तो हमारे मेहमान यहाँ पे मौजूद थे जिन्होंने ठोस अपशिष्ट प्रबंधन के विषय में विस्तृत जानकारी यहाँ पे दी। बिल्कुल आज जिस तरह हमने कहा यहाँ पर गांधी जी की पुण्यतिथि पर गांधी जी कहते थे कि भारत का दिल गांव में बसता है और ये कोशिश यहाँ पे की जा रही है कि गांव को स्वच्छ रखा जाए, ठोस अपशिष्ट प्रबंधन को यहाँ पर कारगर किया जाए, तो इसमें आप लोगों की सहभागिता भी बहुत ज़रूरी है। नमस्कार।